दोस्तों, आप सबको पता है आजकल मार्केट में बहुत अच्छे अच्छे आम मिल रहे हैं। तो आज मैंने आम से ही कुछ डिश बनाई है और इसमें हमने ना तो gelatin का उपयोग किया है और ना ही हमने agar agar का उपयोग किया है और बहुत ही बढ़िया ये पुडिंग बनेगी। तो चलिए इसको किस तरह से बनाया है आपको बताती हूँ। सबसे पहले हमने देखिए आम लिए हैं और आम को हमने अच्छे से धुल के और रख लिया है। अब हम इसको छील के और इसका जो पल्प है अंदर का उसको निकालेंगे। दोस्तों, आम की बहुत सारी वैरायटी होती है और आम बहुत सारे डिश भी बनते हैं। तो आज जो डिश हमने बनाई है बहुत ही सिंपल है लेकिन बहुत ही यूनिक है। तो इसको सबसे पहला काम करना है कि आम को छील के इसके सारे गूदे हमको निकाल लेने हैं और उसके बाद हम इसकी रेसिपी तैयार करेंगे। दोस्तों, एक बात और बताना चाहूँगी कि इस रेसिपी के लिए आप जो रेसे वाले आम आते हैं उनका उपयोग ना करें। जो दशहरी है या अल्फेंजो है, बहुत सारे ऐसे आम आते हैं जिसमें रेसे नहीं होते हैं, उन आम का आप उपयोग कर सकते हैं। तो देखिए, सारे हमने निकाल के पल्प रख लिए हैं और अब हम लेंगे मिक्सर जार और इसमें हम सारे पल्प जो निकाल के रखे हैं उसको डाल देंगे। आप अपने आवश्यकता अनुसार क्वांटिटी अपना घटा बढ़ा सकते हैं, हमने बस थोड़ा सा बनाया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। आम अगर आपका बहुत मीठा है तो उसी हिसाब से आप चीनी डालें, जितना मीठा आपको खाना है आप अपने हिसाब से उसको कर सकते हैं। तो चीनी डाल के हमने दोबारा इसको देखिए ग्राइंड कर लिया है और अब हम इसमें डालेंगे दूध। दूध डाल के हम एक बार इसको और मिक्स करेंगे। तो एक बार हम और चला के और ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए ये पल्प हमारा एकदम रेडी हो चुका है। अब हम कढ़ाई लेंगे और उसमें हम इसको गिरा देंगे। उसके बाद इसको हम रखेंगे गैस पे और पकाएंगे। तो अभी हमने फ्लेम कम ही रखा है, धीरे धीरे इसको पकाएंगे और जब ये कम एक से दो मिनट पका लेंगे तब हम इसमें डालेंगे जो आ, हम इसको सेट करने के लिए हमको डालना है वो हम इसमें तब जाके मिलाएंगे। तो अभी देखिए हम इसको अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। पहले इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और उसके बाद हम एक बड़े चम्मच से हमने लिया है कॉर्नफ्लोर और इसमें हम दूध डाल के और अच्छा सा घोल तैयार कर लेंगे। और अब इस घोल को हम इसमें डालते जाएंगे और चलाते जाएंगे। अब हमको कंटिन्यू चलाते रहना है, इसमें बीच में कहीं रुकना नहीं है, नहीं तो ये नीचे से पकड़ लेगा। तो आप इसको बराबर से चलाते हुए अब तब तक पकाना है जब तक ये सेट होने लायक नहीं हो जाता और जो हमने इसमें कॉर्नफ्लोर डाला है उसका कच्चापन ख़त्म नहीं हो जाता। तो अब इसको हम बराबर से चलाते हुए अच्छी तरह से पकाएंगे और जब ये अच्छी तरह से पक के तैयार हो जाएगा तब हम इसको सेट होने के लिए रखेंगे। अब सेट होने के लिए आप अपने अनुसार किसी भी चीज़ में रख सकते हैं, कटोरी में रख सकते हैं या फिर आपके पास कोई मोल्ड हो उसमें रख सकते हैं, जैसी आपकी मर्ज़ी हो। कुछ ना हो तो आप कटोरी में ही सेट कर लें, लेकिन इसको सेट करना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए देखिए हम अच्छे से इसको पका लिए हैं और अभी ये थोड़ा सा और पकाएंगे क्योंकि जब ये अच्छी तरह से पक जाएगा तो थोड़ा सा एकदम ट्रांसपेरेंट दिखने लगेगा। तो इसको बराबर से आप चलाते हुए अच्छी तरह से पका लें। अब इधर हमने एक जो हमारा मोल्ड है लिया है हमने, दोनों को हमारे पास सिलिकॉन का भी है और एल्युमिनियम का भी है, तो दोनों को हमने थोड़ा सा घी लगा के और अच्छे से ग्रीस कर दिया है। और अब हमारा ये लगभग हो चुका है और हम करेंगे गैस को बंद और इसको हम गैस से उतार लेंगे और उसके बाद हम इस कटोरी में इसको भरेंगे। तो चलिए इसको उतार लेते हैं हम और उसके बाद हम इस कटोरी में इसको भर देंगे। जो हमने कटोरी ग्रीस करके रखी थी उसमें इसको अच्छे से भर देना है। दोस्तों एक गलती हमसे हुई है कि हमने इसको अच्छे से प्रेस नहीं किया है। आप इसको अच्छी तरह से प्रेस कर देंगे तो बहुत ही स्मूथली ये तैयार होगा। अब इसको हमने रख दिया था ठंडा होने को और जब ठंडा हो गया तो देखिए सेट हो गया है। अब इसको धीरे धीरे पहले आप साइड से छुड़ा दें और उसके बाद आप इसको इस तरह से प्लेट में रख के और थोड़ा सा टैप कर देंगे तो बड़ी आसानी से देखिए निकल आया है। लग रहा है ना बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही टेस्टी भी बनता है। अब थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए हमने आम छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके रखा है, उसको ऊपर से रख देंगे और थोड़ा सा इसको हम पुदीने के पत्ते से ऊपर से गार्निशिंग कर देंगे। तो हरा और ऑरेंज का कॉम्बिनेशन बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो देखिए हमारा मैंगो पुडिंग बन के रेडी हो चुका है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी और अगर पसंद आए तो इसको लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे इसी तरह के बेहतरीन रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।